Electrical Easy में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं DC generator के बारे में। देखिए, DC generator का जो कंस्ट्रक्शन होता है वो same to same DC motor की तरह ही होता है, उसमें कोई अंतर नहीं होता है। बस डीसी मोटर जो है सप्लाई लेकर इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल में बदलता है। यहाँ जस्ट अपोजिट है कि DC generator जो है मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल डीसी सप्लाई में बदलता है। ठीक है, कंस्ट्रक्शन मोटर और जनरेटर दोनों का सेम होता है। अब आइए देखते हैं कि DC generator जो है किस प्रकार से काम करता है। तो DC generator जो होता है आपका फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इफेक्ट के आधार पे, नियम पे काम करता है, सिद्धांत पे काम करता है। इसके अंतर्गत क्या होता है, जब किसी चालक के द्वारा किसी मैग्नेटिक फील्ड को काटा जाता है तो उस कंडक्टर में एक इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स उत्पन्न होता है, जिसकी सहायता से जब हम बंद परिपथ प्रदान करते हैं उस कंडक्टर के दो सिरों पर, तो उसमें विद्युत धारा का प्रवाह होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका ये DC generator काम करता है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ नॉर्थ और साउथ पोल है, तो हमेशा मैग्नेटिक फील्ड की दिशा नॉर्थ से साउथ की ओर होगी। उस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जब हम कॉइल को नचाते हैं प्राइमरी मूवर के द्वारा, तो वो क्या करेगा, उस मैग्नेटिक फील्ड को काटेगा, जिसके कारण इसके दो पॉइंट पे ईएमएफ उत्पन्न होगा। उस ईएमएफ की सहायता से हम बंद परिपथ में करंट को प्रवाहित करते हैं। ठीक है, तो ये फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इफेक्ट पे काम करता है। अब बात उठता है क्या, देखिए यहाँ पर इस फिगर में और इस फिगर में दोनों में जो ईएमएफ पैदा हो रहा है दोनों उसी सिद्धांत पे काम हो रहा है। ठीक है, उसी सिद्धांत पे ईएमएफ पैदा हो रहा है। अब देखिए उस ईएमएफ की प्रवृत्ति जो है आउटपुट में कैसी होगी वो डिपेंड करता है कि उस ईएमएफ का उपयोग किसके थ्रू किया जा रहा है, किसके द्वारा किया जा रहा है। देखिए यहाँ पे दो स्लिप रिंग यूज हुआ है, एक ये रहा एक ये रहा, दो स्लिप रिंग यूज हुआ है। और कार्बन ब्रश जो है, एक एक कार्बन ब्रश स्लिप रिंग में जुड़ा हुआ है। ठीक है, यहाँ पे एक है, यहाँ पे एक है। तो ये जब भी शाफ्ट रोटेट करेगा उसके साथ कॉइल रोटेट करेगा, उसके साथ स्लिप रिंग रोटेट करेगा, तो ये कार्बन ब्रश कंटिन्यू स्लिप रिंग के साथ कांटेक्ट में बना रहेगा। मतलब जो कार्बन ब्रश जिस स्लिप रिंग के साथ कनेक्टेड है, वो हमेशा उसके साथ कनेक्टेड रहेगा। चाहे ये वाला इसके साथ हमेशा रहेगा और ये वाला इसके साथ हमेशा रहेगा। तो इस कंडीशन में जो आपका किस प्रकार से जो ईएमएफ बनता है आउटपुट के तौर पे, उसको देखिए। देखिए, ये आपका एक सर्किल है, उस सर्किल के अंतर्गत ही कॉइल घूमेगा। तो एक सर्किल में 360 डिग्री होता है तो 90 ये हो गया 90 ये हो गया 90 ये हो गया, ये 90 हो गया। तो ये कॉइल जो है इस सर्किल में घूमेगा, अभी रोटेट कर रहा है। तो देखिए, अभी इसको देखिए, समझिए कि ये कॉइल जो है, सपोज कीजिए कि आप कॉइल को कुछ इस प्रकार से रखते हैं। आप जो है सपोज कीजिए कि ये मोबाइल एक कॉइल है, इसको मैं जब इस प्रकार से रखता हूँ ऐसे, तो देखिए कि कितने फ्लक्स जो हैं ऊपर से और नीचे से गुजर जा रहे हैं। तो इस कंडीशन में कॉइल का संपर्क फ्लक्स से बहुत ही कम होता है, नाममात्र होता है। लेकिन जैसे जैसे आपका कॉइल नाचता है, ऐसे नाचते जाएगा, तो देखिए फ्लक्स जो पहले जितना टकरा था उससे ज़्यादा फ्लक्स अब कॉइल से टकराएगा, जिसके कारण उसमें ईएमएफ की मात्रा बढ़ती जाएगी। और जब ये 90 डिग्री में बिल्कुल आ जाएगा तो देखिए पूरा फ्लक्स जो है इस कॉइल से आके टकराएगा। उस कंडीशन में क्या है, आपका मैक्सिमम ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। तो देखते हैं 90 डिग्री के एंगल में जो है आपका मैक्सिमम फ्लक्स उत्पन्न हो रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होगा, जैसे जैसे ये रोटेट करेगा 90 डिग्री के बाद, तो इसमें फ्लक्स का संपर्क पहले से कम होते जाएगा, कम होते जाएगा, और नाचते नाचते जब वो 180 डिग्री का कंप्लीट कर लेगा तो फिर से मिनिमम फ्लक्स से संपर्क होगा। तो इस प्रकार से आपका कॉइल का संपर्क होता है। तो यही देखिए, जब आपका, जब ये बिल्कुल इस प्रकार से था तो वहाँ पे फ्लक्स लीकेज बहुत कम था, मतलब फ्लक्स का संपर्क कंडक्टर से बहुत कम था, जिसके कारण फ्लक्स ईएमएफ जो है जीरो है। लेकिन जैसे जैसे वो नाचना शुरू किया और 90 डिग्री की ओर भागने लगा, तो उस कंडीशन में ईएमएफ की मात्रा बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई और 90 में जाके मैक्सिमम हो गई, ठीक है। 90 में देखिए ये लाइन मिल के मैक्सिमम हो गया। लेकिन जैसे जैसे फिर डाउन हुआ तो देखिए कि डाउन होते हैं, ये 45 डिग्री इधर भी है, 45 डिग्री इधर भी है, तो जो 45 डिग्री में यहाँ हो रहा था वो अब 90 डिग्री से डाउन होने पे यहाँ पर भी होगा, ठीक है। तो इस तरह यहाँ पे, यहाँ पे बढ़ते क्रम में था, यहाँ घटते क्रम में है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ये नीचे डाउन होते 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 जब 180 डिग्री में आपका कंडक्टर फिर से हो आ गया, तो फिर से वो आ जाएगा क्या हॉरिजॉन्टल पोजीशन में, और 90 डिग्री में था वर्टिकल पोजीशन में, तो वर्टिकल पोजीशन में 90 डिग्री में मैक्सिमम था और हॉरिजॉन्टल पोजीशन में वो मिनिमम हो रहा है। तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल, वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल, तो 180 डिग्री आते आते फिर से मिनिमम हो जाएगा। फिर वही कॉइल जो साइड है, फिर जब नीचे की तरफ जाएगा तो फिर वही पोजीशन देगा कि 180 डिग्री से वो जाएगा, फिर से इधर साइड में 90 डिग्री प्लस हो जाएगा, मतलब 90 डिग्री में जाएगा, तो यहाँ पर फिर ये मैक्सिमम पोजीशन में आ जाएगा और फिर उसके बाद वो डाउन होगा तो मिनिमम में आएगा। तो ये कंटिन्यू प्रोसेस चलते रहता है। तो ये दो साइकिल 180 डिग्री में एक ये साइकिल बनता है और 180 डिग्री में ये साइकिल बनता है। इस प्रकार से एक पूरे चक्र में, एक पूरे कॉइल रोटेशन में आपको ये वेवफॉर्म बनता है, ठीक है, ये वाला फॉर्म, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका, अ, ये आपका वेवफॉर्म एसी का बनता है। तो ये हमेशा कब बनेगा, जब आपका कार्बन ब्रश जो है स्लिप रिंग्स के साथ संपर्क में है और वो हमेशा उस स्लिप रिंग जो है उससे हमेशा संपर्क में बना रहेगा, ठीक है, ठीक है, कंटिन्यू रोटेट करेगा और इससे इस सप्लाई, मतलब यहाँ पे ये वाला पॉइंट जो है टर्मिनल वो हमेशा इस कार्बन ब्रश से कनेक्टेड रहेगा और ये वाला पॉइंट जो है कॉइल का यह हमेशा इससे कनेक्टेड रहेगा। तो इस, ये स्लिप रिंग है, स्लिप रिंग के माध्यम से कनेक्टेड रहता है। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पे देखते हैं तो एसी वेवफॉर्म उत्पन्न हो रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सिंगल फेज में मतलब सिंगल अगर कॉइल का टर्न है तो सिंगल कॉइल के टर्न में तो दो लीड होगा, दो छेड़ा होगा, तो एक इससे कनेक्टेड हो गया, ये इससे कनेक्टेड हो गया। लेकिन अगर वही अगर इस तरह का जो कंस्ट्रक्शन बनता है उसको अल्टरनेटर कहते हैं, ठीक है। जब स्लिप रिंग लगा लेते हैं और इस तरह का कंस्ट्रक्शन बनाते हैं उसको अल्टरनेटर कहते हैं। और उसमें सूत्र काम करता है जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है, ई बराबर इंड्यूस ईएमएफ बराबर, इसको ई से संबोधित करते हैं, ई बराबर B L V sine theta. B क्या है, मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी क्या है उसको इंडिकेट करता है बी। एल क्या है, कंडक्टर का लंबाई कितना है उसको डिपेंड करता है। भी क्या है, भी आपका हो जाता है जो आपका वेलोसिटी मतलब रोटेशन जो कर रहा है उसका स्पीड कितना है उसको बता रहा है। और साइन थीटा क्या है, कॉइल का जो है फ्लक्स के साथ कितना एंगल, जैसे कि यहाँ पे 45, जैसे कि यहाँ पे हम किए थे 45 डिग्री 90 डिग्री, तो इस प्रकार से कॉइल का जो है फ्लक्स के साथ कितना संपर्क है, कितना एंगल बन रहा है उसको साइन थीटा से संबोधित करते हैं। तो पूरा सूत्र बन जाता है ई बराबर B L V sine theta. ये किसी के लिए हो जाएगा अल्टरनेटर के लिए जहाँ स्लिप रिंग यूज हुआ है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग यहाँ पे ये देखते हैं, ये अब देखिए यहाँ पे ये सेम है, इस फिगर सेम है, यहाँ तक दोनों का सिद्धांत देखे हैं। लेकिन अब यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे हम लोग यहाँ पे एक स्प्लिट कम्यूटेटर यूज करते हैं। स्प्लिट कम्यूटेटर होता है। इसमें क्या होता है, एक सर्किल है, एक सर्किल बना हुआ है, ठीक है, उसको दो भागों में हम काट देते हैं। काट दिए तो दो पार्ट हो गया, कट गया तो दो पार्ट हो गया, दो पार्ट हो गया। तो इस प्रकार से आपका दो भाग बन गया। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, यहाँ क्या अंतर होता है स्लिप रिंग के उस इस डायग्राम के और इस डायग्राम में क्या अंतर है, ये देखिए। यहाँ पे क्या होता है, ये लीड जो है, मानिए कि ये लीड जो है जो टी वन है और ये, ये लीड का टी टू है, तो ये हमेशा ये जो परमानेंट तौर पे ये जो छल्ला है, जिसको छल्ला ही कहिए आप, स्प्लिट जो है, स्प्लिट जो है उसका एक छल्ला ये है, एक छल्ला ये है, तो टी वन जो है इस ए वाले छल्ले से हमेशा कनेक्टेड रहेगा, टी टू जो है ये बी वाले छल्ले से कनेक्टेड रहेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होता है, इसमें क्या होता है कि आपका जैसे जैसे ये रोटेट करता है, शाफ्ट रोटेट करता है, तो आपका ये स्प्लिट जो दो भाग बट गया है वृत्त का, उसको स्प्लिट कहते हैं। ये स्प्लिट में क्या होता है, जब शाफ्ट रोटेट करेगा, ये स्प्लिट रोटेट करेगा और स्प्लिट रोटेट करेगा तो क्या होगा, ये ए और बी भी जो स्प्लिट है के साथ रोटेट करेगा। तो इस कंडीशन में क्या होता है, अब देखिए कुछ क्षण के लिए जब ये रोटेट किया तो बी इधर आ जाएगा और ए जो है इधर आ जाएगा, आ जाएगा, ए इधर आ जाएगा। अब देखिए क्या होता है इस कंडीशन में, यहाँ पे देखिए कार्बन ब्रश जो है वो तो स्थिर रहता है, तो ये बी वाला आके सट गया इस कार्बन ब्रश सी वन में, और, और ये सी टू कार्बन ब्रश है तो उसमें आके ए सट गया। तो कंटिन्यू जो होता है सी वन का संपर्क कभी कभी ए से होगा, कभी बी से होगा, फिर उसी तरह सी टू का कौन संपर्क भी कभी ए से होगा, कभी बी से होगा। तो इस तरह से ये बदलते रहता है। इस कारण से क्या होता है कि करेंट का दिशा जो है हमेशा कॉइल में एक बराबर चलते रहता है, ठीक है। तो अब यहाँ देखिए, यहाँ पे क्या हो गया, सेम सिस्टम है कि वन तीन सौ साठ डिग्री घूमेगा। अब यहाँ देखिए, ये तो एसी के लिए था। अब इसमें क्या होता है, ये जो रिवर्स वाला गया, ये जो कि ये चूँकि सी वन जो है अब ए से बी की ओर शिफ्ट किया, जिसके कारण जो नीचे वेव फॉर्म बना था वो आ गया किसके पास, सी वन के पास, और, और वो क्या हो गया, नीचे के बजाय ऊपर हो गया, मतलब पॉजिटिव में हो गया और पॉजिटिव बनाने लगा। तो इस प्रकार से आपका ये स्प्लिट लग जाने के कारण, स्प्लिट लग जाने के कारण आपका यहाँ पे वेव फॉर्म कुछ इस प्रकार से बनने लगा है। निगेटिव वाला जो है कन्वर्ट हो गया, ये कन्वर्ट किसमें हो गया, पॉजिटिव में कन्वर्ट हो गया। किसके कारण, इस स्प्लिट का यूज करने के कारण, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था अंतर कि आपका कार्बन ब्रश हमेशा दल बदल रहा है, ए से बी में जा रहा है, फिर बी को पकड़ रहा है, फिर ए को पकड़ रहा है, इस तरह से बदला बदल रहा है। लेकिन यहाँ स्लिप रिंग में एक बार जिसको पकड़ लिया, स्लिप वन को अगर ये सी वन पकड़ा हुआ है और और सी टू जो है एस टू को पकड़ा हुआ है, तो वो हमेशा पकड़ा रहेगा, बदलेगा नहीं कभी। तो इस कारण से आपका ये जो है अंतर प्राप्त हो जाता है। तो हम लोग अभी जो बात कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं इस इस डीसी, इसको कहते हैं DC generator. चूँकि आपको वेव फॉर्म क्या है, डीसी वाला है, इसलिए इसको DC generator कहेंगे, ठीक है। अब कुछ बात उठती है क्या कि कुछ लोग कहते हैं कि हम DC generator के के कम्यूटेटर को हटा के या स्प्लिट को हटाकर स्प्लिट को हटाकर जो है अगर स्लिप रिंग जोड़ दें तो वो DC generator हो जाएगा। तो ये एक सही भी है और एक तरह से गलत भी है। कैसे सही है ये समझिए कि जब अगर आपका दो कॉइल केवल एक कॉइल यूज कर रहा है, उसमें दो टर्मिनल पॉइंट बना हुआ है, ठीक है। अगर एक कॉइल यूज हो रहा है उसमें दो टर्मिनल है, तो दो टर्मिनल है तो आप उसमें दो स्लिप रिंग लगा के एक से कनेक्ट कर दिए, कनेक्ट कर दिए तो यहाँ पे आपका वेव फॉर्म जो होगा एसी का मिलने लगेगा, ठीक है, ऐसे मिलेगा। लेकिन अब यही कॉइल को जब आप स्प्लिट का उपयोग करके सेम उस उसको हम कनेक्ट कर दें अगर इससे स्प्लिट से, जिसका दो खंडा ही केवल होता है, तो एक यहाँ एक यहाँ, तो ये क्या हो जाएगा, ये चेंज हो जाएगा अब DC generator में, ठीक है। लेकिन जब बात होती है अधिक, अगर वही अल्टरनेटर अगर थ्री फेज का है तो थ्री फेज का है तो आप जानते हैं थ्री फेज में तीन वाइंडिंग होगा, तो उसमें स्टार कनेक्शन होता है, और स्टार कनेक्शन में स्टार पॉइंट वाला जो होता है वो न्यूट्रल का काम करता है, बाकी आर और वाई और बी का काम करेगा, मतलब ये चार स्लिप रिंग यूज होगा। लेकिन अब देखिए ये स्टार कनेक्शन होता है, लेकिन अब बात होता है कि अब जब बड़ा DC generator में जाइएगा तो उसमें बहुत सारा कॉइल यूज होगा जो इस कंडीशन में कनेक्टेड होगा, ये कम्यूटेटर का सेगमेंट है उसमें कनेक्टेड होता है, ठीक है। तो इसका डिजाइन अलग है, इसका डिजाइन अलग है। आप कैसे केवल आप किस तरह से कंस्ट्रक्शन को, जब तक आप आर्मेचर को बदल नहीं लेते हैं बिल्कुल तरह से, तब तक आपका स्लिप रिंग लगा नहीं सकते। आप कम्यूटेटर, सॉरी, इसमें कम्यूटेटर कैसे इंस्टॉल हो सकता है, नहीं हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे तो चार स्लिप रिंग उसमें बदलने के लिए उसका वाइंडिंग का कंस्ट्रक्शन बदलना पड़ेगा तब जाके होगा, नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। इसलिए आप सिंगल कॉइल में Easy वे में आप अल्टरनेटर को DC generator या DC generator को अल्टरनेटर बना सकते हैं, लेकिन अगर बात हो जाए थ्री फेज का तो उसमें आपको एक ही ऑप्शन होता है, या तो आपका पूरा आर्मेचर का जो सिस्टम है उसको बदल दीजिए, उसको वाइंडिंग का, उसको कम्यूटेटर का पूरा कनेक्शन ही बदलना पड़ेगा, तभी आपका काम करेगा, ठीक है। और यहाँ देखिए DC generator में जो फार्मूला यूज हो रहा है, ई बराबर पी एन जेड फाइव बटा सिक्सटी ए सिक्सटी ए। तो यहाँ पे देखिए जो पहले हम लोग डीसी मोटर में बैक ईएमएफ का फार्मूला था, वही फार्मूला अब ईएमएफ के लिए यूज हो रहा है। तो ई मतलब इंड्यूस ईएमएफ बराबर पी से पोल, एन से स्पीड जो हो गया आरपीएम में, जेड मतलब टोटल कंडक्टर कितना है, फाइव हो गया, फ्लक्स मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी जो है कितना है बटा सिक्सटी ए, सिक्सटी कांस्टेंट है, और ए जो है पैरेलल पाथ कितना है उसको दर्शाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका जो है DC generator जो होता है उस, उस इस प्रकार से सिद्धांत पर काम करता है, और कैसे वो अल्टरनेटर से भिन्न है ये भी समझना जरूरी है, क्योंकि बहुत लोग को कन्फ्यूजन होता है कि अल्टरनेटर और जनरेटर दोनों एक ही है। तो इसमें बहुत ही कुछ, कुछ कंस्ट्रक्शन में कुछ बिंदुओं में एक समान है, लेकिन कुछ बिंदुओं से अलग हो जाती है। तो इस प्रकार से आपका DC generator जो है काम करता है, और इस प्रकार से किस इस तरह से ये वेव फॉर्म अलग होता है ये समझा दिया है मैंने आपको। तो आप लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।